दोस्तों, जो साड़ियाँ ट्रांसपेरेंट होती है, नेट की होती है और गेंजा की होती है, उसमें इस तरह के shorten petticoat यूज़ किए जाते हैं। अब ये जो shorten के पेटिकोट है, ये हमें पेटिकोट की जैसी इसकी कटिंग नहीं करनी चाहिए, इसकी कटिंग करनी चाहिए हमको Fish cut की जैसी। तो ये देखिए, ये इसका अस्तर है और ये जो है मेन कपड़ा है। इसको डायरेक्ट भी आप बना सकते हैं बिना अस्तर के, बिना अस्तर के भी आप बना सकते हैं, पर होगा क्या, ये कपड़ा बहुत सॉफ्ट रहता है तो ये स्किन में आपको चिपकेगा। इसको फैलना चाहिए पर ये चिपकेगा, इसलिए हमको इसमें ये देखिए, ये केबीसी का अस्तर है, अस्तर लगा करके ही हमको इसका पेटिकोट जो है बनाना चाहिए। ये जो कपड़ा है इसको पूरा डबल कर लेना है इस तरीके से, और फिर इसे चार भाग में और मोड़ लेना है। तो ये टोटल जो कपड़ा है डबल करने के बाद फिर बीच से फोल्ड करके ये देखिए इस तरीके से हमको डबल कर देना है। यह दोस्तों आठ कली का घाघरा है। आप इसको आठ कली से दस कली भी बना सकते हैं, पर कस्टमर को जो है ज़्यादा घेर नहीं चाहिए, इसलिए हम इसे आठ कली का ही बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ एक सीधी लाइन खींच लेंगे और इसे कट कर लेंगे। इससे हमको बिल्कुल सीधा जो है कपड़े का भाग मिल जाएगा। इसको काट लेते हैं पहले। ये देखिए, एक बार हमको इसको पूरा देख लेना है दोस्तों, पीछे कहीं ये छोटा बड़ा तो नहीं है, कहीं छूटा हुआ तो नहीं है, क्योंकि कई बार कपड़े जो होते हैं तिरछे होते हैं, उससे कुछ छूट जाता है, तिरछा हो जाता है, तो बाद में हमें दिक्कत होती है सिलाई करते समय। तो पेटिकोट है ऊपर एक इंच, ये देखिए लेंथ में हमने एक इंच छोड़ देना है, और इनकी जो पेटिकोट की लंबाई है वो थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स पेटिकोट की लेंथ है। ये देखिए थर्टी सिक्स पे एक मार्किंग कर ली है हमने इस तरफ, और दूसरी तरफ भी हमको इसमें थर्टी सिक्स की मार्किंग कर लेना। इसमें हमको एक्स्ट्रा कुछ बढ़ाना नहीं है दोस्तों, क्योंकि जब ऊपर का जो बेल्ट जो लगेगा वो डेढ़ इंच का लगेगा और नीचे जो फोल्ड होगा तो ये थर्टी फाइव इंच का तैयार आएगा। हमको थर्टी फाइव ही, क्योंकि जो पेटिकोट है वो साड़ी से दो इंच छोटा ही रहना चाहिए। दो इंच से छोटा रहेगा तो जो पेटिकोट है वो बाहर नहीं निकलेगा, नहीं तो कई बार क्या होता है जो साड़ी होती है उसमें से अलग पेटिकोट दिखता रहता है। तो अब हमको इसमें एक सीधी लाइन खींच लेना है।
और जो ये जो जगह है यहाँ से आधा इंच जो मार्जिन नीचे का जो दबेगा वो हमको एक्स्ट्रा बढ़ा लेना है। सिर्फ जो हम दाब देंगे मोड़ में वो एक्स्ट्रा बढ़ा लेना है। इसमें दोस्तों जो मोड़ होता है वो अलग से होता है, इसमें साथ में कटिंग नहीं करना है हमको। साथ में हम कटिंग कर देंगे तो उस इस जो कपड़ा है उसकी फिनिशिंग हमारी चली जाएगी। आप देख लीजिए कि थर्टी थ्री एंड हाफ, साढ़े तैंतीस इंच इनकी कमर है और हमको चार इंच इसमें लूज देना है। थर्टी सेवन एंड हाफ, साढ़े सैंतीस इंच हमको इसकी कमर रखनी है। तो सबसे पहले हम यहाँ नीचे ये जो कपड़े की लाइन है, क्रीज है, इसको हम छोड़ देंगे, कौर को, इस कोर को छोड़ करके हम ग्यारह इंच पे निशान लगा लेंगे। दाब के बाद में जो ये हमारा है परफेक्ट दस इंच पे आ जाएगा। अब जितना हमने इस तरफ निशान लगाया है, ये देखिए ग्यारह इंच का, उतना ही निशान हमको दूसरे तरफ भी लगा लेना है और इसका भी हमको सेंटर ग्यारह इंच का साढ़े पाँच इंच निकाल लेना है। अब क्या करेंगे दोस्तों, इधर भी देखिए ग्यारह इंच हो गया और इधर भी ग्यारह इंच हो गया। अब हमको लेना है साढ़े चार इंच के बाद प्लस करने के बाद पाँच इंच, तो हमको पाँच नहीं साढ़े पाँच लेंगे। ये देखिए सेंटर में पौने तीन इंच का भाग उस तरफ रखेंगे और साढ़े पाँच में इस तरफ लगाएंगे। ये देखिए दोनों तरफ निशान हमने बराबर लगा लिया। अब यहाँ से क्या करना है दोस्तों, हमको इस तरीके से टेप रखना है और जो दूसरा मार्किंग हमने लगाया वहाँ तक हमको एक हल्का हल्का निशान लगाएंगे और फिर इस तरफ भी, दूसरे तरफ भी हमें वैसे ही करना है, हल्की हल्की मार्किंग लगा लेना है। इससे हमें, हमें सीधाई का अनुमान हो जाएगा और हम इसमें लाइन खींच सकते हैं। अब जो दूसरा वाला भाग बचा है, ये दूसरा वाला, अब इसमें देखिए ग्यारह इंच कली का निकल जाएगा और इस तरफ से पाँच इंच निकल जाएगा। तो अब हमको इसमें सीधी लकीर पूरी खींच लेनी है। यहाँ से टेप वाली जो मार्किंग है उससे भी हम कर सकते हैं, पर टेप वाले मार्किंग में देखिए थोड़ा सा फर्क आ ही जाता है, इसलिए हम स्केल से ही खींचेंगे लाइन, पूरी सीधी लाइन खींचेंगे। और दूसरे तरफ भी हमको इसी तरीके से लाइन खींच लेनी है। ये देखिए निशान हमारा पूरा लग गया। अब हम इसे कटिंग कर लेंगे। जो ये हमने आधा इंच इस तरह बढ़ा करके लगाया था दोस्तों, वहाँ से हमको इसको पूरा कट कर लेना है, पूरा पूरा कट कर लेना है। देख लीजिए लास्ट तक हम इसे पूरा कट कर लेंगे। और ये जो बचा है कपड़ा, ये लगेगा हमारा इसकी बेल्ट में काम आएगा, जो, जो पेटिकोट बनेगा इसकी बेल्ट में काम आएगा ये।
और जो मार्किंग हमने की थी बिल्कुल बराबर मार्किंग के पास से हमको कटिंग कर लेना है। अभी ये Fish cut नहीं कट रहा है दोस्तों, अभी ये नॉर्मल घाघरा ही कट रहा है, peticoat कट रहा है। और Fish cut के लिए जब आठों जो इसकी कली है वो कट जाएगी तब हम इसे Fish cut का हल्का सा टच देंगे। ये देखिए अब हमको जो एक्स्ट्रा भाग इस तरफ वाला जो कपड़ा बचा हुआ है हमारा, उस तरफ हमको इसी पूरा इसको इसी तरीके से बिछा देना है। ये देखिए इस तरीके से जब हम इसे बिछा देंगे तो ये भी कली हमको पूरी तैयार मिल जाएगी, इसमें हमको मार्किंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसको भी हमें कट कर देना है। अब दोस्तों इसको Fish cut बनाने के लिए हमको एक और मार्किंग करनी है, बहुत छोटा सा चेंज करना है। देखिए यहाँ से हमको एक, एक निशान लेना है चार इंच पर, एक निशान लेना है आठ इंच पर। और देखिए यहाँ से कितना है, ये साढ़े पाँच इंच है, तो इसी सेंटर से ये देखिए ये साढ़े छः इंच आ रहा है और फिर यहाँ पर देखिए सात इंच आ रहा है। तो इस गोलाई को हमको थोड़ा सा मिला लेना है। ये देखिए इस तरीके से मिलेगा ये, यहाँ रख करके स्केल ये इस तरीके से हमको इसे ये ऐसा निशान लगा लेंगे। देखिए यहाँ तक साढ़े छः इंच आएगा बराबर। तो ये होगा दोस्तों यहाँ से घुटने तक, ऊपर से जब हम निशान लगाएंगे देखिए तो साढ़े सत्रह अट्ठारह इंच पे लगभग घुटना आ जाता है हमारा। घुटने के ऊपर ऊपर जो ये है कपड़ा दबा हुआ रहेगा और घुटने के पास से फिर थोड़ा सा फैल जाएगा और बहुत अच्छी इसकी जो है लुकिंग आएगी Fish cut की जैसी। तो इसको भी कट कर लेंगे। अब दूसरी तरफ से देखिए ये यहाँ से बढ़ गया है भाग और यहाँ से कम हो गया है। ये देखिए एक दो तीन और चार, चार लड़ हमने इसको कर लिया है कपड़े को। अब हमको इसे कपड़े में जमा लेना है। ये देखिए इस भाग को हमें ऊपर रखना है ताकि अंदर का जो भाग तिरछा है वो इसमें <coughs> सेट हो जाए। किनार इसकी भी छोड़ देंगे, किनार को बिल्कुल नहीं लेंगे साथ में कटिंग में। ये देखिए इस तरीके से, और एक कली उठा करके हमको इस तरफ रख देनी है ताकि आठ कली हमारी पूरी तैयार हमको कटिंग में मिल जाए। ये देखिए अब इसको भी कट कर लेते हैं। ये देखिए लगभग साढ़े तीन इंच का ये काट लिया हमने कपड़ा। अब ये बनेगा दोस्तों पेटिकोट का ऊपर का जो नेफा है वो, और ये जो दूसरा वाला भाग बचा है इसको हम नाड़ा बनाने में यूज करेंगे। और ये कट गया ऊपर का नेफा। तो ये थी पेटिकोट काटने के जो ऐसे पेटिकोट को काटा जाता है, बहुत आसान है, आप काटिए। तो अगर आपको पेटिकोट की कटिंग अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।